LawStreet Bharat में आपका स्वागत है। साथियों, सुप्रीम कोर्ट में प्रत्येक कोर्ट है, अलग अलग कोर्ट है ना, court one, court two, court three, court four, ऐसे कोर्ट है, पंद्रह कोर्ट है वहां पे, जहां हमारे सारे जज, कहीं दो जज बैठते हैं किसी कोर्ट में, किसी में तीन जज बैठते हैं। हर कोर्ट में बड़े मोटे मोटे अक्षरों में लिखा रहता है यतो धर्मस्ततो जय, जहां धर्म है वहीं पे जय है। और ये केवल दीवालों पे नहीं लिखा रहता, बल्कि जिन कुर्सियों पे जज बैठते हैं उन कुर्सियों पे भी लिखा रहता है। हाई कोर्ट का जो ध्येय वाक्य है वह है सत्यमेव जयते। तो हाई कोर्ट में जज की कुर्सियों पे लिखा रहता है सत्यमेव जयते, सुप्रीम कोर्ट में जज की कुर्सियों पे लिखा रहता है यतो धर्मस्ततो जय, जहां धर्म है वहीं पे जय है। अभी आपने सुना होगा एक सुप्रीम कोर्ट में केस आया और उसमें हालांकि आर्डर में कुछ नहीं लिखा हुआ है, आर्डर में तो ऐसा कुछ लिखा नहीं है, लेकिन केस के दौरान जज साहब ने बहुत सारी बातें कही कि आपने आपके एक्ट की वजह से पूरे देश में आग लग गई है। सवाल यह है कि वो केस था क्या? एक्चुअल में केस वहां पे मेरिट के लिए नहीं आया था। वहां पे केस इसलिए नहीं आया था कि कौन दोषी है कौन निर्दोष है। वहां केस इसलिए नहीं आया था जांच करने के लिए कि पूरे देश में आग किस लिए लगी है, आग किसने लगाया है, किसके कहने से आग लगी, ये सब कोई मैटर था ही नहीं। वहां सिंपल एक ट्रांसफर, एक पिटीशन आई थी जिसमें ये मांग की गई थी कि देश के कई राज्यों में, शायद चार राज्य में या पांच राज्य में अलग अलग FIR हो चुका है, उसको आप क्लब कर दीजिए और क्लब करके एक जगह कर दीजिए। ऐसा सुप्रीम कोर्ट पहले कह चुका है, एक बहुत हिस्टोरिकल जजमेंट है, उसको अमिश देवगन केस कहते हैं। उसमें तीन जजों की बेंच ने कहा था कि हाँ बिल्कुल ठीक बात है, जहां सिमिलर इशू के ऊपर अगर मल्टीपल FIR हो रहा है तो इन्वेस्टिगेशन ठीक नहीं होगी और विक्टिम जो परेशान होगा, कोई भी हो सकता है कि वो, वो, वो बेचारा निर्दोष हो। अगर निर्दोष के खिलाफ अगर दस FIR हो गई तो पता चला उसकी तो ज़िंदगी इसी में निकल गई। और फिर सेम इशू पे अगर दस अलग अलग पुलिस की टीमें जांच करेंगी तो बड़ी स्वाभाविक सी बात है, जस्टिस नहीं होगा, धर्म की जय नहीं होगी, धर्म की जय नहीं होगी, जो सुप्रीम कोर्ट का ध्येय ध्येय वाक्य है यतो धर्मस्ततो जय। तो सुप्रीम कोर्ट को ये इंश्योर करना होता है कि जहां धर्म हो उसकी जय हो, ये सुप्रीम कोर्ट को करना होता है, इसलिए जज की कुर्सियों पे लिखा हुआ है। वहां पे जो विषय आ गया कि आग लगी है आपके कहने से, आपके स्पीच देने से, मुझे लगता है जब तक एनआईए की इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हो, हो, हो जाती है, गवाहों के बयान हो नहीं जाते, तब तक ये कह पाना कि किसने आग लगाई है, किसके भाषण के बाद आग लगी है, मुझे लगता है ठीक नहीं होगा। और ख़ासतौर पे तब कि जो जिस जिसको कहा जा रहा है कि आपके कहने से आग लगी है, वो कोई पहली बार ऐसी बात सामने नहीं आई है। दूसरा, वो बातें कोई हवा में नहीं है, वो बात जब लिखी हुई हो। आप समझ रहे होंगे मैं नुपुर शर्मा की बात कर रहा हूँ। नुपुर शर्मा ने जो बात कही वो बात तो इसके पहले जाकिर नाइक कई बार कह चुका है, बहुत सारे मौलवी मौलाना कई बार कह चुके हैं और आगे भी कहते रहेंगे। क्यों कहते रहेंगे? क्योंकि वो लिखा हुआ है हदीस में। तो कुरान और हदीस में लिखा हुआ है तो बड़ी स्वाभाविक सी बात है, वो तो हर मदरसे में कुरान हदीस पढ़ाई जाती है। तो भारत में जो, जो बच्चे मदरसे में जा रहे हैं उनको वो बात सिखाई जाती है, पढ़ाई जाती है, बताई जाती है। जो बात नूपुर ने एक बार कही और माफ़ी भी मांग लिया हालांकि उसके बाद, और उसको सारे तकरीरों में कहा जाता है। और दूसरा, सुप्रीम कोर्ट में ही एक यूनिफॉर्म एज ऑफ मैरिज का केस भी चल रहा है। लड़के लड़की की शादी की उम्र समान हो, ऐसा केस सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है और उसका पिटिशनर मैं हूं। मेरी ही पीआईएल पे सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को नोटिस जारी किया है। तो सुप्रीम कोर्ट को भी पता है कि इस देश में शादी की उम्र अलग-अलग है। हिंदू में लड़की की शादी 9 साल है, जो 18 साल है मिनिमम एज ऑफ मैरिज, और मुस्लिम में 9 साल है। ये चल रहा है, ये ट्रेडिशन चल रहा है, ये कस्टम चल रहा है, आज भी चल रहा है। तो ये भी फैक्ट है। नुपुर शर्मा ने कहा था ना 9 साल में शादी, तो 9 साल में शादी होती है, यह फैक्ट है। 9 साल में शादी आप किसी मौलाना से पूछ लीजिए, तो किसी ने ये नहीं कहा कि, किसी ने ये नहीं पूछा या कोर्ट ने ये नहीं पूछा कि जो नुपुर शर्मा ने बोला है वो सही बोला है कि गलत बोला है, उन्होंने कहाँ से उसको साइट किया, किसी किताब में लिखा है कि नहीं लिखा है। दूसरा, नुपुर शर्मा ने ये बात पहले कही है, इसके पहले किसी ने भी कही है। हालांकि ये सब मामला सुप्रीम कोर्ट का था भी नहीं, ये सब मामला जब ट्रायल कोर्ट में चलेगा तब वहाँ ये सब बातें होंगी, ये दलीलें दी जाएंगी, नुपुर शर्मा के वकील अपनी बात रखेंगे, जब इन्वेस्टिगेशन में मामला आएगा, पुलिस जांच करेगी, ये सब बातें आएंगी कि भाई देखो यहाँ यहाँ लिखा हुआ है जो बातें मैंने कही है, तो मैंने तो वो बातें कही हैं। नुपुर शर्मा अपनी तरफ से अपनी दलील देंगी कि भाई हमने तो वो बात कही है जो हदीस में लिखी हुई है। नुपुर शर्मा हो सकता है ये भी दलील दे, स्वाभाविक सी बात देंगे, अपने डिफेंस में हर आदमी दलील देता है कि भाई इसके पहले जाकिर नाइक कह चुका है, देवबंद का ये मौलाना कह चुका है, बरेली का ये मौलाना कह चुका है, लखनऊ का ये मौलाना कह चुका है, बंगाल का ये मौलाना कह चुका है। नुपुर शर्मा वो भी दलील देंगी, क्योंकि नुपुर शर्मा भाई बड़ी स्वाभाविक सी बात है, जब ट्रायल चलेगा वहां तो दोनों पक्षों की दलीलें होंगी। फिर नुपुर शर्मा ये भी दलील देंगी कि अगर मेरी कही हुई बात क्राइम है, मेरी कही हुई बात अपराध है, तो ये सैकड़ों मौलाना ने जो बार बार बोला ये क्राइम क्यों नहीं है। अपने बचने के लिए आदमी हर तरीके की दलील देगा। और खासतौर पे नुपुर शर्मा ये भी कहेंगे मैंने तो माफी मांग लिया, जाकिर नाइक ने आज तक नहीं माफी मांगा या बाकी लोगों ने आज तक नहीं माफी मांगा। तो जो सुप्रीम कोर्ट में केस आया, मुझे नहीं लगता है कि वो जो बहस के दौरान जो एक्सचेंज हुआ वकील और जज के बीच में, जो कन्वर्सेशन हुआ, वो होना चाहिए था। और अगर हो भी गया और ऑर्डर में नहीं आया तो उसको साइट करना तो मुझे लगता है ये एक, एक सेल्फिशनेस है। अभी मैं देख रहा हूं बहुत सारे लोग मीडिया डिबेट में कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नुपुर शर्मा की वजह से दुनिया जल रही है, सुप्रीम भारत जल रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नुपुर शर्मा ने जो कहा उसकी वजह से, वो गलत साइट कर रहे हैं। कोर्ट एक्सचेंज में बातें होती हैं, अंतिम बात ये देखा जाता है कि ऑर्डर में लिखा क्या गया, वो ऑर्डर में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा गया। लेकिन अगर नुपुर शर्मा के कहने से ये कांड हो गया आपका उदयपुर वाला, कन्हैया का मर्डर हो गया, तो इसके पहले तो सैकड़ों मर्डर हो चुके। दिलवर नेगी को मारा था, डॉक्टर नारंग को मारा था, कृष्ण को मारा था, रामलिंगम को मारा था, कमलेश तिवारी का लखनऊ में गला रेता गया था, ऐसे सैकड़ों हत्याएं हो चुकी। और फिर नुपुर शर्मा के कहने से अगर हुआ, एक बार ये कहने से जिसके लिए उसने माफी मांग लिया, तो एक व्यक्ति तो बार बार भगवान शिव को फवारा कह रहा था, नुपुर शर्मा के साथ ही बैठा हुआ था, उसके कहने के बाद दंगा क्यों नहीं हुआ? उसके कहने के बाद तो दंगा नहीं हुआ। फिर आते हैं कि भाई 295 ए, अरे भैया 295 ए किस लिए बना था? 295 इसलिए बना कि आप किसी की रिलीजियस फीलिंग हर्ट नहीं करेंगे। लेकिन इसमें ये इसका मतलब थोड़ी कि जो बात किताब में लिखी वो भी नहीं पढ़ सकते। अगर ये मेरे सामने कुछ किताब है, अगर इसमें कुछ लिखा हुआ है, तो उसको मैं पढ़ने का अधिकार तो हमें है ही है ना, वो तो कोई भी पढ़ सकता है। अगर लिखने से किसी की फीलिंग हर्ट नहीं हो रही है तो पढ़ने से फीलिंग कैसे हर्ट हो गई? और पढ़ने से फीलिंग, पढ़ने के बाद फीलिंग मान लो हर्ट भी हो गई, तो हमने तो अगले दिन माफी मांग लिया, फिर फिर वो कंटिन्यू हर्ट हर्ट कैसे होती रही? तो ये जो विषय है, खासतौर पे जो जज साहब ने बोला, जस्टिस सूर्यकांत ने बोला, मैं व्यक्तिगत रूप से उनसे सहमत नहीं हूँ, मैं उनसे असहमत हूँ। आया था सिंपल केस ट्रांसफ़र करने के लिए, उसमें इतना सारा एक्सचेंज हो गया, बाद में वापस भी ले लिया, लेकिन एक जो उन्होंने जो एक्सचेंज के बाद एक नज़ीर दी जा रही है वो गलत तरीके से दी जा रही है। अब ये भी देखना है कि क्या सुप्रीम कोर्ट इसके बाद कोई केस ट्रांसफ़र नहीं करेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आ चुका, कैसे ट्रांसफ़र होगी। अभी ये किसी पत्रकार के खिलाफ भी अभी हुआ है, अब देखते हैं कि वो पत्रकार का ट्रांसफ़र करते हैं कि नहीं करते। कल को नेताओं के खिलाफ होगा, भाई नेताओं के खासतौर पर वैसी टाइप के लोग तो रोज़ आग उगलते रहते हैं, इनके खिलाफ तो आठ आठ राज्यों में केस होता है, तो अब ये देखना है कि उनका केस ट्रांसफ़र होता है कि नहीं होता है। तो ये इस पर क्लैरिटी बहुत ज़रूरी है। इसलिए मेरा ये मानना है कि नुपुर शर्मा को रिव्यू पिटीशन फाइल करना चाहिए, रिव्यू पिटीशन फाइल करना चाहिए, और केवल और केवल जो उनका मेन मेरिट है कि भाई मेरा इन चार राज्यों में सिमिलर मैटर चल रहा है, इसको ट्रांसफ़र कर दिया जाए, उस पर सुप्रीम कोर्ट जितने जल्दी क्लेरिफिकेशन दे दे, सुप्रीम कोर्ट जितने जल्दी उस पर एक यतो धर्मस्ततो जय, धर्म की जय कर दे, उतना जल्दी ये विवाद खत्म हो जाएगा, अदरवाइज ये विवाद चलता रहेगा। और सुप्रीम कोर्ट की ड्यूटी भी है कि धर्म की जय हो, यतो धर्मस्ततो जय। By the way human error हो गई, जज से हो जाती भाई, सब लोग इंसान हैं, जज भी इंसान है, कई बार ऐसा होता है कि इन कंडीशन में क्या बोल देते हैं, इसका मतलब थोड़ी कि वो ब्रह्म वाक्य हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने कितनी बार अपने जजमेंट को चेंज किया है, कितनी बार अपने ऑर्डर में करेक्शन किया है। तो मुझे लगता है कि नुपुर शर्मा का केस ट्रांसफ़र का बिल्कुल फिट केस है, ट्रांसफ़र होने वाला केस है। और अगर नुपुर शर्मा इस पर रिव्यू पिटीशन फाइल करेंगी तो उनको रिलीफ भी मिलेगी, धर्म की जय भी होगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का ये काम ही है धर्म की जय करना, ये सुप्रीम कोर्ट का काम है। सत्यमेव जयते, सत्य की जय हो, ये काम हाई कोर्ट का है, और धर्म की जय हो, ये काम सुप्रीम कोर्ट का है। आशा करता हूँ आप हमारी बात से सहमत होंगे। सहमत हो इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा, फॉरवर्ड ज़रूर करिएगा, और फिर हम किसी और विषय पर चर्चा करेंगे। जय हिंद, जय भारत।